Hey guys this is Abhilash और आज मैंने देखी soulcatcher. ये एक movie है जो आपको मिलेगी netflix पर। ये एक पोलिश movie है, यानी कि ये movie पोलैंड की है, बट ये movie आपको इंग्लिश और हिंदी में डब्ड मिल जाएंगी। movie का जॉनरा है साइंस फिक्शन थ्रिलर और इसका रन टाइम है एक घंटा और चालीस मिनट का। स्टोरी में होते हैं फैंग और उसका छोटा भाई जो कि एक्स मिलिट्री है, और ये लोग एक एक्सट्रैक्शन मिशन पर है जहां इन्हें पता चलता है एक मशीन के बारे में जो कि लोगों को ज़ॉम्बी लाइक क्रिएचर्स में बदल देती है, और इस पूरे चक्कर में फैंग का छोटा भाई मारा जाता है। तो अब वो मशीन एग्जैक्टली क्या है, वो किसने बनाई है, वो कैसे काम करती है और फैंग अब सब चीजों का बदला कैसे निकालता है, विलन्स को कैसे हराता है, ये सब चीजें देखने के लिए आपको movie देखनी पड़ेगी। तो अब सबसे पहले स्टोरी, एंगेजमेंट वाइज ये स्टोरी 30 टू 40% एंगेजिंग है। अब सबसे बड़ा प्लॉट होल इस स्टोरी में ये है कि ये लोग ना इस soulcatcher वाले पूरे थीम को और ज्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्लोर कर सकते थे, बट इन लोगों ने अपना सारा का सारा फोकस स्टार्ट और एंड वाला जो एक्शन है वहां पर दिया है, और इन्हीं सब चीजों के चलते ऑब्वियसली आपको काफी सारी चीजों के सर और पैर नहीं मिलेंगे। थ्रिलर होने के बावजूद ये movie आपको पूरी movie में थ्रिलर वाली फीलिंग नहीं देगी। स्टार्ट के 10 मिनट में आपको जरूर ऐसा लगेगा कि यार ये बहुत नया कॉन्सेप्ट है और आगे मजा आ जाएगा, बट आगे मजा नहीं आता है एंड एवरीथिंग फॉल्स फ्लैट। इसके अलावा इसमें एक लव स्टोरी वाला एंगल भी है जो कि आपको सवाल पूछने पर मजबूर कर देगा कि क्या पोलैंड वाले बॉलीवुड से इंस्पायर्ड है। कहने का मतलब यह है कि वो स्टोरी बहुत ज्यादा आउट ऑफ प्लेस लगती है, जबरदस्ती घुसेड़ी हुई लगती है और कई बार इरिटेटिंग भी है। एक्टिंग वाले डिपार्टमेंट में हमको 90% ऑफ the time screen पर पियोतर विटकॉस्की देखने को मिलते हैं, जिन्होंने रोल प्ले किया है फैंग का। एक्शन सीन्स इन्होंने बहुत ही बढ़िया किए हैं, फिजिकल फ्लेक्सिबिलिटी इनके बॉडी की कमाल है, बट जहां पर भी एक्टिंग करने का टाइम था वहां पर ये बहुत फ्लैट हुए हैं। मैंने इनकी एक और movie देखी थी लेसन प्लान, उस movie में भी इन्होंने एक्शन सीन्स बहुत अच्छे किए थे, बट एक्टिंग डायरेक्शन किया है डेविड मार्कोविट्स ने। ये ओरिजिनली एक वीएफएक्स आर्टिस्ट हुआ करते थे जिनके पास एक पूरी टीम थी। फिर इन्होंने काफी सारे पैसे कमाए और फिर ये बन गए प्रोड्यूसर। फिर इन्होंने वहां से कुछ और पैसे कमाए और फिर ये बन गए राइटर और डायरेक्टर। फिर इन्होंने राइट और डायरेक्ट की ये movie और इसके साथ साथ लेसन प्लान। तो ओवरऑल इनकी स्क्रिप्ट और इनका डायरेक्शन मुझे नहीं जमा। अब मेरे हिसाब से इनको ये दोनों चीजें किसी प्रोफेशनल से सीख लेनी चाहिए, बट इसमें भी ना देखो ऐसा भी खराब काम नहीं है क्योंकि action scenes were very good, but जहां पर भी मेन स्टोरी की बात आती है वहां पर ये मात खा जाते हैं। बैकग्राउंड स्कोर वाले डिपार्टमेंट से मुझे कोई शिकायत नहीं है क्योंकि जहां पर भी एक्टिंग और स्टोरी फेल हो रही थी उन सीन्स को बैकग्राउंड स्कोर ने बहुत अच्छे से संभाला है। So good job. Cinematography was fine, ऐसा कुछ खास शॉट आपको नहीं देखने को मिलेंगे, it was very normal. इसके अलावा ये movie है एक घंटा और चालीस मिनट की, जिसे कट शॉर्ट करके ये एक घंटा और दस मिनट की कर सकते थे। फाइनली इस movie में कोई सेक्स सीन्स नहीं है, न्यूड सीन्स नहीं है, गालियां इंग्लिश में मिलेंगी। और मेरी तरफ से इस movie को two out of five, just because of the good action scenes and background score. Final verdict, ये एक ठीक ठाक सी वन टाइम वॉच हो सकती है, बट इससे बेटर मैं आपको पोलैंड की एक और movie के बारे में बताना चाहता हूँ, the hater. ये movie 2020 में आई थी और ये एक स्पाई थ्रिलर movie है। ये movie भी आपको netflix पर मिल जाएगी और ये movie इससे तो लाख गुना अच्छी है। तो इसी के साथ आज का वीडियो मैं यहीं खत्म करता हूं। रिव्यू हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो please don't forget like, share and subscribe. मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बी ऑसम, बाय बाय।